हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और यम्मी सा नाश्ता।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी और आसान सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी मैदा ली है और आप चाहे तो गेहूँ के आटे से भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो मैदा को छान लेंगे। अब इसमें डाला है थोड़ा सा ऑयल। मैंने यहाँ पर ऑयल लिया है। अगर आप घी का यूज़ करना चाहें तो आप देसी घी भी ले सकते हैं। नमक डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि हमने जो नमक और ऑयल डाला है वो अच्छे से इसमें मैदा में मिक्स हो जाए। तो चलिए इसको मिला देते हैं। तो अब क्या करेंगे, देखिए इस तरीके से मुट्ठी बाँध के देखेंगे तो लग रहा है ना बढ़िया सा एकदम, क्योंकि ये अच्छे से मुट्ठी बंध रही है तो इसका मतलब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। थोड़ा सा डालेंगे इसमें पानी। पानी हम ज़रूरत के हिसाब से डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। तो इसको ऐसे ही हम गूंद लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पर कर रही हूँ स्टेप बाय स्टेप, ऐसे ही आप भी करते जाइएगा तो ये रेसिपी एकदम बढ़िया बनकर आएगी। तो देखिए अच्छे से आटा लग चुका है। अब इसको हम साइड कर देंगे। तो अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है। फ्राई पैन में आधा छोटा चमचा मैंने ऑयल डाला है और गैस को यहाँ ऑन कर लिया है। तो देखिए तेल गर्म हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर ले ली है थोड़ी सी सौंफ। मैंने यहाँ बहुत कम सौंफ ली है क्योंकि मेरे घर में सौंफ बच्चे कम खाते हैं। अगर आप खाना पसंद करें तो थोड़ी सी और डाल सकते हैं। इधर मैंने चार से पाँच प्याज ले ली हैं और मैंने प्याज़ों को क्या है बारीक बारीक काटा हुआ है, बिल्कुल आप देख पा रहे हैं, क्योंकि इस रेसिपी में यहाँ हमें प्याज की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्ची ले ली है, इनको भी मैंने छोटा और बारीक काट लिया है। अब इसको क्या है हम अच्छे से भूनेंगे, यानी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाने देंगे। तो देखिए अच्छे से कलर भी चेंज हो गया है, आप देख पा रहे हैं बहुत ही प्यारा सा कलर आ रहा है, खुशबू वाकई में बहुत अच्छी आने लग गई है। इधर मैंने लिया है थोड़ा सा बेसन, आप देख पा रहे हैं छोटी वाली कटोरी है एकदम, यानी एक बड़ी चम्मच के बराबर। तो इतना ही आप भी डाल लीजिएगा इसमें। तो अब इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि बेसन हमारा अच्छे से भुन जाए। अब डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, नमक डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार। अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। जब तक हम इसे करेंगे तब तक ये इसका पानी यानी प्याज का जो अंदर पानी होता है ना वो सूख ना जाए। अब इसमें ले लेंगे हींग हम यहाँ पर, क्योंकि हींग क्या है सेहत के लिए और पेट के लिए दोनों के लिए अच्छी होती है, क्योंकि पचाव में बहुत मदद करती है।
तो चलिए इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो देखिए अच्छे से ये मिक्स हो चुका है, कलर बड़ा प्यारा लग रहा है। तो अब डालेंगे इसमें हम हरा धनिया। मैंने यहाँ पर हरा धनिया लिया है, अगर आप पसंद नहीं करते हो तो हरा धनिया स्किप कर सकते हैं। तो देखिए इसको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब कर देंगे यहाँ पर गैस को बंद। इधर मैंने तीन छोटे छोटे आलू ले लिए हैं। अब आलू को क्या करना है, इसमें हमें मिक्स करके डालना है। मैंने पहले ही बॉल करके रख लिए थे, अच्छे से छील लिए थे। तो मैंने इधर ऐसे ही इनको मीट दिया है हाथ की मदद से। अगर आप चाहें तो कद्दूकस से भी इसे घिस के डाल सकते हैं, बट मैंने इसलिए डाला है क्योंकि जब थोड़ा मोटा मोटा आलू होता है ना मुंह में खाने में तो बड़ा ही टेस्टी सा लगता है, तो इसलिए मैंने इनको ऐसे ही डाल दिया है। तो चलिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो स्टफिंग हमारी यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है। तो देखिए ठंडी भी हो गई है। तो अब क्या करेंगे, अब इसके हम छोटे छोटे गोले बनाएंगे। ऐसे ही जैसे कि लोई की तरह बनाते हैं ना, ऐसे गोले हम बना लेंगे और इनको साइड करते जाएंगे। देखिए मैंने यहाँ पर छोटे छोटे बनाए हैं। अगर आपको थोड़ी स्टफिंग ज़्यादा पसंद हो नाश्ते में तो आप स्टफिंग थो, ये थोड़े गोले बड़े बना सकते हैं। तो देखिए इतने सारे ये गोले बनकर तैयार हो चुके हैं। तो इनको कर देंगे अब हम साइड। अब देख लेते हैं अपने आटे को। तो देखिए आटा भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब कर लेते हैं इसके हम यहाँ पर लोई। तो मैंने एक बड़ी सी लोई ली है इसकी। तो अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से हम बेलेंगे। हमें यहाँ पर सूखा आटा नहीं लगाना है, हमें इस पर ऑयल लगा सकते हैं। अगर ये थोड़ा बहुत चिपके तो ऑयल लगाएंगे, सूखा आटा नहीं लगाएंगे। जैसे कि पूरी पराठा बेलते हैं ना, उसी तरीके से बेल लेना है। अब इसके ऊपर भी थोड़ा सा हम ऑयल लगाएंगे। हम ऑयल इसलिए लगा रहे हैं यहाँ पर, ऑयल से क्या होता है ना, इसमें थोड़ा क्रंचपन सा अच्छा आ जाता है एकदम। अब इसको हम फोल्ड कर लेंगे अच्छे से। आप सोच रहे होंगे फोल्ड क्यों कर रहे हैं, फोल्ड हम डिज़ाइन के लिए नहीं कर रहे हैं यहाँ। फोल्ड करने से क्या है, इसमें अच्छा सा क्रंच आ जाता है और बढ़िया प्यारा सा नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। तो अब साइडों से इसे कटिंग कर देंगे, इसको हम हटा देंगे एक साइड। तो जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ ऐसे ही आप भी करते जाइएगा स्टेप बाय स्टेप देखकर। आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये काट ली हैं चार लोइयों में। तो चलिए देखिए इस तरीके के ये बन गई हैं। तो अब क्या करेंगे, हम ऐसे इसको हल्का सा ऑयल लगाएंगे चकले के ऊपर और इस पे ऐसे प्रेस करेंगे। तो अब इसको अब हम बेलेंगे। यहाँ पर हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा टाइटली नहीं बेलना है। और जैसे कि मैंने बताया है, अगर आपको मैदा की पसंद नहीं हो तो आप गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। तो अब देखिए इस तरीके से हाथ पे रख लेंगे इसको। अब हम अपनी स्टफिंग भर लेंगे। लग रही है ना एक बार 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 हाथ गंदे नहीं होंगे। हम अगर इकट्ठे गोले बना के रख लेते हैं तो आराम से उठाइएगा और बनाइएगा इसको फटाफट।
तो देखिए इस तरीके से आप भी बना लीजिएगा यहाँ पर। तो हल्का सा प्रेस कीजिएगा, बेलने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपको आराम से बन जाएँगे, ना ही फटेंगी ये बिल्कुल, ना ही इनके अंदर ऑयल जाएगा। बिल्कुल बढ़िया नाश्ता हमारा बनने वाला है यहाँ पर। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर सभी को रेडी कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर सभी को बना लिया है। लग रहा है ना एकदम प्यारा सा। तो चलिए अब यहाँ पर मैंने तेल को पहले ही गर्म होने रख दिया था। तेल को ज़्यादा गर्म नहीं होना, होने देना है। तो देखिए इस तरीके से आपको बना लेनी है ये। और गैस को यहाँ पर हाई नहीं करना है। देखिए कलर बड़ा प्यारा आ गया है, लग रहा है ना एकदम गोल्डन गोल्डन। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है भाई, हमारा तो मन कर रहा है खाने के लिए, आपका भी कर रहा है ना। तो चलिए इसी तरीके से सभी को यहाँ रेडी कर लेंगे। मैंने यहाँ हरी मिर्च के साथ सर्व किया है। मैंने इनको नमक लगा के चीरा था और अच्छे से छौंक लिया था मिर्ची को, क्योंकि इसके साथ मिर्ची क्या है, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये राजस्थान वाली रेसिपी है, आपको बहुत पसंद आएगी, आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आपके बड़े और बच्चे आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। तो मैं एक चाकू की मदद से यहाँ काट कर दिखा रही हूँ, मैं आपको तोड़ के भी दिखा सकती थी, बट क्या है मैं यहाँ काट रही हूँ क्योंकि ये बहुत क्रंची है। अगर वैसे तोड़ती तो एकदम टूट जाती। तो देखिए स्टफिंग कितनी अच्छी लग रही है ना, एकदम बिल्कुल बिल्कुल भी आपस में नहीं चिपकी है, एकदम खुल गई है। अगर आपको मेरी।